तो आज हम बात करने वाले हैं टॉप रीजिन्स माक्बुक एर एमवन को चूज करने के और शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्टार्ट अप और क्लोजिंग स्पीड से तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं ने लाप्टॉप को शुरू कर दिया है और एक बार इसकी स्टार्ट सब्सक्राइब को देखना यह बहुत ही सही है आप एकदम से अंदर गुश जाते हो लाप्टॉप के आपको कोई इसूस नहीं आएंगे तो आप चैनल पर सब्सक्राइब नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्या इस मैं देखता हूं बहुत सारे लोग जो मेरे व त्यर में तीन और लापटोप पड़े हैं और ऐसी बिल्ट कॉलिटी मतलब किसी में भी नहीं है पहले तो बहुत ही स्लीक है ये एक हांट से इसकी स्क्रीन लिफट अब हो जाती है तो जो मेकानिजिम्स हैं और जो बिल्ट कॉलिटी बनाई है वो बिल्कुल एक्सेप्शन आपको शायद इस से बढ़िया बिल्ट क्वालिटी किसी में नहीं मिलेगी आप चाहे कीबोर्ट को ले लो बैकलिट कीबोर्ट जो टचपार्ड है टचपार्ड का कोई कंपारेजन नहीं है ऐसा टचपार्ड आता ही नहीं मार्केट में विंडोस में बहुत ही कम आता है और जो स्पीकर्स हैं I think the best speakers in a laptop वो MacBooks में ही होते हैं सो गाइस बिल्ट क्वालिटी का अगर आप देखो तो वो बहुत ही अच्छी है आपको कोई भी इसूस नहीं आएंगे बिल्ट से रिलेटेड फुली मेटल बॉड़ी और स्पीकर्स भी बढ़िया और कीबोर्ट टचपार आपको इसमें कोई भी इसू नहीं आएगा और बहुत ही प्रीमियम फील आती है इसको यूस करने में और गाइस नेक्स हम आ जाते हैं डिस्प्ले पे तो जो डिस्प्ले है वो एक रेटिना डिस्प्ले है जो की कोट एच्डी रेजलूशन है सो सौट अफ 2K रेजलूशन है कई विंडोस लापटॉफ में 4K मिलता है बट वो काफी हाई एंड हो जाते हैं और वो यह मैकबुक एयर से जो आप बेस फेरियंट लोके उससे काफी एक्स्पेंसिफ चले जाते हैं और प्लस उनमें यह सारे फीचर्स नहीं मिलते हैं जो इस मैकबुक में मिलते हैं तो बहुत ही सही है और मेरी कोई भी जो और डिवाइस है ओलेट वाले जो भी घर में पड़े हैं उनके बहुत सादा कंपारिजन में सही है तो आपको ओलेट के कंपारिजन में स्क्रीन मिल रही है तो बहुत ही अच्छा डिस्प्लेइए और बहुत ही क्रिस्प्लेइए तो ग देता है वो आपको सो आपको अगर ऐसा कुछ चाहिए और आपको कहीं भी इसको ले जाना है काम करना है सो वो बहुत ही सही है मैंने इसको आउट्डोर लाइटिंग में भी टेस्ट किया है और वो बिल्कुल सही रहता है कई लोग पूछ रहे थे कि 400 निट्स की जो कर दिये तो काफी अपग्रेड हुआ है पहले से और ओवरॉल डिस्प्ले भी अनांस करी है पिछले मैक्बुक एर से और गाइस इसमें अब को इस बिक सर्वी आता है जो भी लेटेस्ट अभी आपल का सौफ़वेर चल रहा है माको इसका इसमें बहुत सारे न्यू फीचर जाएं और इसके यूज केसे बहुत जादा है और एकदम से सब कुछ काफी चेंज हो गया है तो गाइस नेक्स इंपॉर्टन चीज़ पर हम आ जाते हैं जो कि एक बिक प्लस है इन नए माक्बुक के लिए जो आईफोन और आयोस की आप्स है तो आईफोन आईपाड इन द दिखना पड़ेगा अगर आप कोई स्पेसिफिक आप चाहिए बट पहले तो यह ऑप्शन ही नहीं था और आप स्टोर में आपको सिर्फ माक वेस आपस मिलती थी तो अब वो भी आड़ हो गई है और आप सारी अपनी आईवस की आपस इसमें भी चला पाएंगे तो अगर आपके आईफोन है या नहीं है अगर नहीं है तो आप फिर भी आईफोन के आपस इसके नदर यूज़ कर सकते हैं तो वो एक बिक प्लस है और मैक ओस आपस है वो बहुत जादा ऑप्टिमाइज है जैसा कि मैंने अगर कोई गेम चलाई है तो मेरा लाप टॉप बहुत ही क पब्जी वगेरा यह आपको आपके लापटॉप को थोड़ा सा हीट करेंगी यह सारे लापटॉप में होता है इस लापटॉप में फान नहीं है तो भी यह बहुत यह अच्छी तरह हैंडल करता है सारी चीजों को और मैं बता दूं कि जो फानलेस डिजाइन है आपको गेम कहल रहे हो तो उसके फैन्स एकदम किक आउट हो जाते हैं इंटेल वाले प्रोसेसर पे और वो बहुत जादे एरिट्रीटिंग हो जाता है तो इस बात को भी एक बहुत ही फैक्टर करना अगर आपको एक साइलेंट लापटॉप चाहिए जो जिनरली कोल्ट रहता है अनलेस आप गेमिंग ना कर रहे हो तो वो बहुत ही अच्छी डील है और गाइस शायद यह पहली बार ही हुआ है कि कोई लापटॉप आया हो जिसके अंदर फैन ना हो और वो ऐसा परफॉर्म कर रहा हो अगर आप इंटेल का आई 3 लगा दे इस फैनलेस डिजाइन में वो तो बिल्कुल ही थ्रॉटल करना शुरू हो जाता है जो पिछला MacBook Air था उसमें i3 जो था वो ही थ्रॉटल करता था तो i5 और i7 तो बिल्कुल ही डिफरेंट लीग हो गई गाईस अब नेक्स आएंगे हम पर्फॉर्मेंस के उपर तो जो कमपारिजन आपल ने दिया था 3.5 अगर आप उनकी वेबसाइट पर जाएं तो वो उन्होंने i7 से गर रखा है जो MacBook Air में है तो जो पिछली MacBook थी उसमें अगर आप कुछ भी चलाते थे तो वो थ्रॉटल करता था और यह उसकी बहुत ही बड़ी लिमिटेशन थी तो यहां पर जब हमने Geekbench score और Cinebench score किया तो सो जो सिंगल कोर परफॉमेंस है वो 1700 है i9 की 1100 आती है सो गाइस कोई भी टास्क जो सिंगल कोर पर डिपेंडेंट है जैसे जो सफारी पर आप चीजे ब्राउस करेंगे या कुछ भी बेसिक टास्क करेंगे वो बहुत ही सनापी होते हैं सो उस चीज को भी फैक्टर इन करन है अराउंड 8000 8500 के आसपास और यह स्कोर करता है अराउंड 7000 27500 के आसपास तो उसमें भी बहुत बड़ा डिफिंस नहीं है और जो माक्बुक i9 वाला है उसके अंदर फांस लगे वे हैं वो 2.25 लाक्स का आता है और यह 93,000 का है विदाउट अ फैन और यह ऐसी परफॉम मनी देखें सो यह बहुत ही अच्छी बाय होगी आपके लिए और यह और रीजन है इसको बाय करने का कि यह बहुत ही वाल्यू फॉर मनी और अब हम इस राप्टॉप को हाईली रेकमेंडेड में डाल सकते हैं क्योंकि अब यह बहुत ही जादा बैंक फॉर बग देगा पह और आपको फांस की बहुत जादा आवाज आती थी अब ऐसा नहीं है अब बिल्कुल चीज़े चेंज हो गई है मैंने जितना भी लाप्टॉप यूज किया है हलका सा वाम होता है जब आप वीडियो एडिटिंग कर रहे होते हैं बेसिक वीडियो एडिटिंग के में बात क अगर आपको लगता है कि यह थ्रॉटल होगा तो भी उसमें इतना बड़ा कोई इशू नहीं आएगा वह एक 6000 वाली रेंज में अपने स्कोर पे गीक बेंच वाले पे जाके रुख जाता है और उतनी परफॉमेंस तो देता ही है जा जाते हैं फिंगर प्रिंट रीडर पे जो फिंगर परिंट रीडर है वो बहुत ही स्नापी है और अगें आप एकदम से लाप्टॉप के अंदर साइन इन कर पाओगे और उसके साथ ही जो कनेक्टिविटी है वो भी बहुत अच्छी है मैक बुक में अगर आपके पास आपल का कोई भी डिवाइस है तो मैक बुक ही अच्छी डील हो सकती है फिर तो शायद आपको विंडोस के बारे में तोचना भी नहीं चाहिए गाइस नेक्स आज आते हैं बाक्टरी लाइफ पे सो एक और जो स्टनिंग चीज होई है इस बार नई M1 चिप के साथ तो M1 चिप अच्छी टेन नानोमीटर्स की जो इंटल की चिप्स है वो अराउंड 45 वाट्स और पावल ले रही थी जो प्रीवियस देंज आई 5 वगेरा है तो 45 वाट वर्सेस 10 वाट्स तो ओविएसली सेम बाटरी डली वी है जो पिछले माकबुक एर में थी बट बाटरी लाइफ बढ़ गई है 10 घंटे फे 18 घंटे ज और मैंने एक स्ट्रेस टेस्ट किया था उसमें भी अगर आप देखे तो बाटरी इतनी नहीं गई है और मैं बहुत बारी देखता हूं कि काफी देर काम करने के बाद मुश्किल से 5% बाटरी जाती है तो अगर आपको बाटरी बहुत इंपॉर्टेंट है तो एक और मेजर रीजन है जिसके लिए आप ये माक बुक बाए कर सकते हैं सुगाइस ओवर ओल जो भी मैंने कल इशूस बताए थे वो इसलिए थे कि आपको अगर उन में से कुछ बहुत ही ज़रूरी लगता है तो आप उसमें होल्ड ओफ कर सकते हैं फिर माक बुक को बट ओवर ओल जो ल अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना और अगर आप इस चानल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना थेंक यू